किदारनात मंदिर कब और किस ने वनवाया था तो चलिए आज आपको किदारनात मंदिर के इतियास के विशे में जानकारी देते हैं किदारनात मंदिर अनेकों वर्ष पुराने होने के कारण निर्मान कब हुआ इसका कोई इतिहासिक परमान तो नहीं है परंतु माना जाता है कि यह मंदिर लगबग एक हजार वर्ष पहले बनवाय गया था और ऐसा माना जाता है कि किदारनात मंदिर का निर्मान पांडवो दोवारा ही किया गया था कुरुशेत्र में लगबग 18 दिन चले महाबारत युद्ध में पांडव विजय तो हुए परंतु इस युद्ध में सभी रिष्टों की बली चड़ चुकी थी और युद्ध समाप्त होने के बाद पांडव अत्यन्त चिंतेत और मायूस थे फिर पांडव श्रीकरिष्ण से मिले और श्रीकरिष्ण ने पांडवों को बताया कि युद्ध तोवा जीत गए हैं परंतु पांडव, ब्रह्म हत्या, कुल हत्या, गुरु हत्या, जैसे पाप के भोगी बन चुके हैं इसलिए श्रीकरिष्ण ने उन्हें पश्चादाप करने को कहा और मार्श दर्शन किया और बताया कि इन पापों से मुक्तितों उन्हें सरफ भोले नात ही दे सकते हैं इसके बाद सभी पांडव, श्रीकरिष्ण की आग्या के अनुसार शिवजी के दर्शन को शिवगी नगरी यानि काशी जा पहुँचे भोले नात पांडवों द्वारा किये गए हत्याओं से अत्यांत खुदित थे और वहाँ पांडवों से नहीं मिलना चाहते थे इसलिए पांडवों के काशी पहुचने से पहले ही शिवजी काशी से जा चुके थे पांडवों ने शिवजी को काशी नगरी में हर जगे ढूंडा पर वहाँ उन्हें नहीं मिले इसी दोरान पांडवों की मुलाकात माता पार्वती से हुई और माता पार्वती से पांडवों की यह दर्शा देखी नहीं गई इसलिए उन्होंने पांडव को यह जानकरी दी कि शिव जी हमाले की ओर गए है बस फिर क्या था पांडव शिव जी के दर्शन हीतु हमाले के पहाड़ों पर बसे अत्यांत सुन्दर और प्रकरतिक स्थान उत्रा खंड जा पहुँचे पर हमारे भोले नात तुस सब जानते हैं जैसे ही उन्होंने पांडवों को उनकी ओर आते देखा शिव जी ने एक बैल का रूप धारन कर लिया पांडवों ने उन्हें बहुत डूना पर शिव जी के दर्शन अब भी पांडवों को नहीं हुए थे इसी दोरां पांडवों की दर्श्टी उनके पास चरते हुए कुछ पशूओं पर पड़ी और उन्हें अंदेशा हुआ कि भोले नात भी यहीं पर कहीं हो सकते हैं फिर महाबली भीम को एक उपाय सूजा उन्होंने अपने शरीर का आकार पहाड जैसा कर लिया जिससे वहाँ मौझूद सभी पशूँ में अफरा तफरी मच गई और वह सभी यहाँ वहाँ भागने लगे फिर महाबली भीम की दृस्टी एक बैल पर पड़ी जो बिलकुछ शांत और स्फिर खड़ा था उस पर भीम के विशाल रूप का कोई असर नहीं हो रहा था बस फिर क्या था पांडवों को समझ आ चुका था कि यहीं शिवजी है जो एक बैल का रूप धारन किये हुए है साथ ही भोले नाथ भी यह समझ गए थे कि पांडव उन्हें पहचान चुके है फिर उसी बैल रूपी अवतार में शिवजी धर्ती में समाने लगे शिवजी के शरीर के सभी अंग तो धर्ती में समा गए पर उनकी पीट को महाबली भीम ने पूरी ताकत के साथ पकड़ लिया कारणवश पीट का हिस्सा वहीं रह गया और बाकी शरीर के अंग धर्ती में समा गए जो उत्राखंड में अलग-अलग स्थानों पर प्रकट हुए और पंच केदार कहलाए जाते हैं जिनके नाम है रुद्रनात, टुंगनात, मद्यमहश्वर, कलपेश्वर और उस बैल रुपी अवतार के पीट को केदारनात मंदिर में पूजा जाता है इन्ही पांचों स्थानों को पंच केदार भी कहा गया है अब प्रश्ण यह है कि केदारनात मंदिर का निर्मान किसने और कब करवाया माना जाता है कि किदारनात मंदिर का निर्मान पांडवों ने ही करवाया था और फिर पांडवों की आने वाली प्रिभी और कई राजाओं ने इस मंदिर निर्मान में अपना सही योग दिया फिर सेकरो वर्षों के बाद मंदिर की इमारत छतिगरस्थ हो चुकी थी इसके बाद आदी गुरु शंकराचारे जी ने किदारनाथ मंदिर का फुनह निर्मान करवाया था साथ ही आदी गुरु शंकराचारे जी ने अपने जीवन के अंतिम समय में मंदिर के पास शिवजी का ध्यान किया और फिर समा भी लेगी तो दोस्तों यह थी कि इदारनात मंदिर के निर्बांट से जुरी कुछ रहसे में जानकारिया इसी तरह की और वीडियो में अगर आप इंट्रस्टेड हैं तो आप प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कर सकते हैं मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ और मिलेंगे अगले वीडियो में हर हर महाँ आगे